ओम वंदे गौवा मात्रा मित्रो स्वास्थे रक्षा से प्रभाप सबका स्वागत करती हैं मित्रो आज एक जो विशे हमने लिया है ये गर्वती महिलाओं के लिए बहुत ही आवश्यक है और यदि आपने इस विशे पर थोड़ा ध्यान नहीं दिया तो हो सकता है आपका ड प्रसव में कुछ कॉंप्लिकेशन्स आते थे यानि कि बच्चा कहीं महिला को पेन तो आए हैं लिक्रो प्रेशर बराबर नहीं दे पारी है और कुछ ऐसी स्थितियां जब बंती थी यानि कि बच्चा नहीं निकल पा रहा है तो ऐसी स्थितियों में सीजर किया जाता था आने था सामने था कोई डॉक्टर सीजर नहीं करता था और कम से कम 15 दिन पहले भी डॉक्टर नहीं बताते थे कि आपको सीजर करना पड़ेगा लेकिन आज कल हम देखते हैं तीन चार पांच छे साथ महीने पहले तक डॉक्टर कह देते कि आपको सीजर करना पड़ेगा अंदर से डर जाता है, उसको ये लगता है किया रहे मेरे को normal delivery नहीं होगा तो मेरे को ऐसी परिशानी होगी और बहुत सारी समस्याँ से उसको जूजना पड़ेगा ऐसा उसको समझ में आने लगता है और वो डर जाता है क्योंकि operation विशह ही ऐसा है कि इस से सबको डर लगता ही क्य carta सब को डर लगता तो यह दी आप इस चीर माइशना चाहते हैं एधि आपकी डोक्टर ने भी आप को ऐसा बोला है तो सबसे पहला काम आप डोक्टर बदलीए कहा जाए Εं ऐस पस्ट करती हूं होता क्या है जब आप private hospital में चाहते ही तो वहां उनको दुकाने कहती हूं और दुकान जो खूलती ही वह सिर्फ profit के लिए खूलती ही हूं वहां उनको profit कमाना होता है इसलिए धूकाने खोलते हैं लेकिन सरकारी इसपताल हो या चरिटेबल ट्रस्टाच ताकि आप फसने से बच सकें, तो आप करना क्या है मित्रो, यदि आपके डॉक्टर ने आपको पहले सही सिजर बता दिया है, तो सबसे पहले डॉक्टर बदलिए, और किसके पास जाएं, तो ऐसे किसी जैसे मैंने बताया, सरकारी या चरिटेबल ट्रस्ट के सपतल में जाए मित्रो, आपको सावधानी हर जगे रखनी है, क्योंकि यदि आप प्राइवेट में जाते हैं, वो आपको सोनोग्राफी करेंगे, कुछ कॉम्प्लिकेशन बताएंगे, और उसके नाम पर आपको दवयां खिलाएंगे, और फिर आप यदि आपको लगेगा कि ऐसा है, डॉ मित्रो, जिस डॉक्टर ने आपके सोनोग्राफी की है, वो आपको बता पाएगा, क्योंकि मैंने आपको सोनोग्राफी नहीं की है, तो मैं आपको उसके बार में कुछ नहीं बता सकती है, और यह जो समस्य आपको सोनोग्राफी के बाद, वो आपको डॉक्टर ने बताई ह आपकी समसें वो नहीं है तो उनके समाधन में आपको कदापे नहीं बता सकती है हाँ हमारे वीडियो में हमने सबस्ट बताया है कि आपको कैसे निर्देशों का पालन करना है क्या क्या करना क्या नहीं करना हमारी पूरी प्लेलिष्ट गरभावस्था वो हमने पूरा उसमें मताया, कि आप ये area सब पालन करेंगे तो आपके delivery नौरमल ही होगी पर हाँ, यदि आप हमारी निर्देशों का पालन नहीं करते हैं, तुम कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पस उसके लिए को यो रस्ता नहीं होता हम आपको निर्देश दे रहे हैं उसके लिए आपको कोंप्लिकेशन के समाधन हमारे उन वीडियो में आपको मिल जाएंगे और यदि हर विशे पर मैं वीडियो बनाने जाओं इतनी वीडियो आप भी नहीं देखेंगे और इतनी वीडियो बनाने का मेरे पास समय भी नहीं है यह छोड़ी छोड़ी बात पर वीडियो नहीं बना करते हैं तो कुछ कंडिशन में आपके सिजर डिलिवरी होगी जैसे आपसे पेन बरदास्ट नहीं हो रहा है आपसे पेन सेहन नहीं हो रहा है वरना आपको बता दूँ सवाचार साड़े-चार के लोग के बच्चे भी साम्माने प्रसाउस से यानि की नॉर्मल डिलिवरी से ह हो जाया करते हैं मेरा अपना बेटा सावाचार के लोग का हुआ था इसलिए मैं पुई बत स्पस्तारिके से बता रही हूं और मैंने मुझे कुछ ज्यादा परिशन ही नहीं होई थी एक साम्माने डिलिवरी के ऐसे होती है वैसी मेरा बच्चा हो गया था रात को पेन बस्ते वेकते हैं आपका बच्चा मुवमेंट कर रहा है जब तक बच्चा मुवमेंट करे कभी बी शीजर के चकर में मत पढ़ चाते हैं थो इतने निरधैश हमने आपको दीये हैं всी कुछ विश है बच जाता अब तो वीडिव प्टी पढ़े करें या आप वीडिव झाल झाल झाल